नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने YouTube channel math with praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसे कि आपको पता है कि ssc chsl 2018 का कल आपका typing test है, यानी कि 26 नवंबर को आपका टाइपिंग लगा हुआ है, जो कि आपका पैन इंडिया बेसिस पे होने जा रहा है। तो आपका जो online typing test होने वाला है उसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को आज हम डिस्कस करेंगे और ये जानना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने एक भी चीज़ को मिस कर दिया तो आप टाइपिंग से बाहर हो सकते हैं। जी हाँ, मैं बिल्कुल सही बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे सेल्फ वेरिफिकेशन जो है आपको करना बहुत ही ज़्यादा मैंडेटरी है। अगर आपने सेल्फ वेरिफिकेशन नहीं किया तो आपके टाइपिंग का कोई मतलब नहीं है। तो सेल्फ वेरिफिकेशन क्या है उसके बारे में बात करेंगे। उसके अलावा आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं। उसके बाद जो आपका typing test, जैसे कि आपको पता है कि एलडीसी के लिए आपका 10 मिनट का टाइपिंग होता है, ठीक है। तो आपको ये 26 मिनट का typing test क्यों कराया जाएगा, इसका क्या मतलब है, यानी कि 10 प्लस 3 प्लस 10 प्लस 3 का क्या मतलब है, इसको हम लोग बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करेंगे और जो तमाम डाउट आपके दिमाग में है उनको भी यहाँ पे हम लोग क्लियर करने वाले हैं। इसके अलावा जो भी क्वेश्चन आपके दिमाग में उठ रहे हैं उन सारे क्वेश्चन का आंसर आज की इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। उसके अलावा जो भी स्टूडेंट ssc chsl 2018 का टाइपिंग देने वाले हैं उनके लिए ssc chsl के प्रीवियस जो पैसेज हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोगों ने अभी तक ssc chsl के सारे प्रीवियस पैसेज को टाइप नहीं किया है तो मेरी सभी स्टूडेंट से पर्सनली ये रिक्वेस्ट है कि आप ssc chsl के प्रीवियस पैसेज ज़रूर टाइप करके जाइए। और आज का ये जो एक दिन आपके पास बचा हुआ है इसमें आपको सिर्फ प्रीवियस ईयर कंटेंट को ही 2 से 3 बार टाइप करना है। तो अगर आपने प्रीवियस ईयर कंटेंट को परचेज कर लिया है तो अच्छी बात है, अगर नहीं परचेज किया है तो कैसे परचेज कर सकते हैं, six three zero seven one eight five six double nine, six three zero seven one eight five six double nine इस नंबर पे आपको व्हाट्सअप करना है। आपको सारी इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग मिल जाएगी। क्या नंबर है, six three zero seven one eight five six double nine. यहाँ पे टोटल 27 ssc chsl के प्रीवियस पैसेज की पीडीएफ है। इस पीडीएफ को आप लोग परचेज कर सकते हैं। और आज जो एक दिन आपके पास बचा हुआ है इस कंटेंट को आप 2 से 3 बार टाइप करिए, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा और इसकी कॉस्ट इतनी कम है कि हर एक स्टूडेंट इसे परचेज कर सकता है। आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लेके जाने हैं। तो उसका आंसर हम यहाँ पे एडमिट कार्ड के थ्रू देने वाले हैं। जो आपका ssc chsl 2018 का typing test का एडमिट कार्ड आया, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे मैंने पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है वो हाइड कर दी है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि आपको डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लेके जाने हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है candidate must carry an original photo identity card having the same date of birth including date month year as printed on the admission certificate. If photo identity card does not have the same date of birth, date, month, then the candidate must carry an additional certificate as proof of their date of birth. In case of अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आप typing test नहीं दे पाएंगे। आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं? सबसे पहले आपको दो पासपोर्ट साइज की फोटो यहाँ पे बोला गया, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप दो से ज़्यादा, चार से पाँच आप फोटो लेके जाइए, जो कि आपकी जो आपने फॉर्म फिलअप किया था उससे मैच करती हो। अगर नहीं मैच करती हैं तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन अगर वैसी हो फोटो आप तो वैसी लेके जाइए, अगर दूसरी है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। तो दो फोटो बोला है, लेकिन मैं आपको राय देता हूं कि आप चार से पांच फोटो लेके जाइए। उसके बाद आपको एक अपना आईडी प्रूफ लेके जाना है, जैसे कि आपका पैन कार्ड हो गया, आधार कार्ड हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, तमाम चीज़ें जो हैं वो आपके उसमें आप नोटिस में देख सकते हैं कि क्या-क्या आपका आइडेंटिटी प्रूफ होता है। और इसके अलावा मैं आपको राय देता हूं कि आप इसकी एक फ़ोटोकॉपी भी लेके जाइए। उसके अलावा आपको ये अपना एडमिट कार्ड लेके जाना है और इसके अलावा आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स लेके नहीं जाने हैं जो नॉर्मल कैंडिडेट हैं। क्या-क्या लेके जाना है? दो पासपोर्ट साइज की फ़ोटो, लेकिन मैंने आपको राय दी है चार फोटो ले जाने की। उसके अलावा एक आईडी प्रूफ आपका और इसकी फोटोकॉपी और आपका एडमिट कार्ड। अब हम बात कर लेते हैं कि 10 प्लस तीन प्लस दस प्लस तीन इसका क्या मतलब है। यानी कि जो आपका typing test है L D C, P A S A, J S A के लिए वो टोटल आपका 26 मिनट के लिए होने वाला, और जो लोग जिनको रिलैक्सेशन मिलेगी जिन स्टूडेंट को, उनके लिए 31 मिनट का होने वाला। तो 10 प्लस तीन प्लस तीन का मतलब ये है कि जैसे कि आपको पता है कि इस बार आपका पैटर्न चेंज हुआ टाइपिंग का, तो सारे बच्चों के दिमाग में कंफ्यूजन है। तो इसी कंफ्यूजन को क्लियर करने के लिए 10 मिनट का पहले आपका डेमो होगा, मतलब जिस तरीके से आपका टाइपिंग होगा, एक्चुअल में टाइपिंग होगा, वैसा ही आपका पैटर्न का डेमो कराया जाएगा, ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया मिल सके कि हाँ ऐसा हमारा पेपर होने वाला है। अब 10 मिनट का इस वजह से कराया जा रहा है क्योंकि पैटर्न चेंज हुआ है, पहली बार पैटर्न चेंज कर रहे हैं, इसलिए 10 मिनट के डेमो में आपको सारी जो बातें हैं वो बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएंगी। इसी वजह से आपका 10 मिनट का डेमो होगा। उसके बाद 3 मिनट का आपका रिलैक्स होगा, मतलब आप रिलैक्स कर पाएंगे। उसके बाद आपका एक्चुअल जो टाइपिंग का पैसेज आपको, जो कंटेंट आपको टाइप करना है वो आपको उसके लिए टाइम मिलेगा 10 मिनट का। और जो लास्ट के 3 मिनट है उसमें आपको सेल्फ वेरिफिकेशन करना है। अब ये सेल्फ वेरिफिकेशन क्या है उसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि 10 प्लस तीन प्लस दस प्लस तीन यानी कि ओवरऑल ये जो 26 मिनट आपको मिलने वाले हैं इसका क्या मतलब है। 10 मिनट आपका शुरुआत में डेमो होगा, उसके बाद 3 मिनट का आपको टाइम मिलेगा रिलैक्स के लिए, उसके बाद आपका 10 मिनट का एक्चुअल में आपका टाइपिंग पैसेज होगा और उसके बाद तीन मिनट का जो टाइम है वो आपका सेल्फ वेरिफिकेशन के लिए। तो सेल्फ वेरिफिकेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको आपको मिस नहीं करना है। अगर आपने इसको मिस कर दिया तो आप टाइपिंग से बाहर हो जाएंगे। तो सेल्फ वेरिफिकेशन में आपको क्या क्या करना है उसको हम लोग देख लेते हैं। इसी एडमिट कार्ड के नोटिस में नीचे लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, three minute is the relaxation time given to the candidate between two exam. मतलब ये आपका रिलैक्स करने के लिए टाइम दिया हुआ है, जो कि आपके जो भी जितने भी स्टेप में आपका एग्जाम होगा उन सभी स्टेप के बीच में तीन तीन मिनट का आपको रिलैक्स टाइम दिया जाएगा। तो यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है, देखिए दस minute will be given to attempt typing test and पंद्रह मिनट ईच फॉर टेस्ट, यानी कि दस मिनट आपको typing test के लिए मिलेगा और जिनका टेस्ट होने वाला है उनके लिए पंद्रह मिनट का टाइम दिया जाएगा। अब यहाँ पे देखो छठे पॉइंट में लिखा हुआ है, there will also be a break of three minute between mock practice and the actual typing test only. ये बात मैंने आपको बता दी है। If candidate are giving typing test and desk test other than also there will be a break of three minute between every two test. ये भी बात मैंने आपको बता दी है कि जितने भी टेस्ट आप देंगे उनके सभी के बीच में आपको तीन मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन सबसे काम की बात यहाँ पे आपके लिए क्या है, देखिए there will be a self, ग्यारहवें पॉइंट में लिखा हुआ है there will be a self verification section consisting of one mandatory question with the duration of three minutes at the end of complete exam, ठीक है। Candidate will also to ensure that they have completed verification process before leaving the examination hall, failing which their candidature will be cancelled. इसका मतलब यही है कि अगर आपने इस प्रोसेस को कंप्लीट नहीं किया तो आपके टाइपिंग देने का कोई मतलब नहीं है, आप टाइपिंग से बाहर हो जाएंगे। तो जब आपका दस मिनट का टाइपिंग हो जाएगा तो लास्ट के तीन मिनट में आपको सेल्फ वेरिफिकेशन करना, उसमें आपको क्या करना होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। उसमें एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, उसको आपको एस या नो के फॉर्म में दिया होगा, उसे आपको वेरीफाई करना होगा। उसके अलावा जो मैटर आपने टाइप किया है उसमें लिखा होगा कि क्या ये मैटर आपके द्वारा ही टाइप किया गया, तो उसमें भी आपको टिक करना पड़ेगा कि हाँ ये चीज़ें जो हैं वो मैंने ही की हैं। तो यही प्रोसेस होगा, कुछ आपको थोड़ा सा मैटर दिया जाएगा, कुछ इन्फॉर्मेशन आपसे फिलअप करने के लिए बोली जाएगी। तो सेल्फ वेरिफिकेशन का मतलब यही है। तो आपको सारे क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कि आपको वहां पे क्या-क्या करना होगा। तो डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लेके जाने हैं ये बात आपको समझ में आ गई होगी। उसके अलावा दस प्लस तीन प्लस दस प्लस तीन का क्या मतलब है, सेल्फ वेरिफिकेशन का क्या मतलब है, तो तीनों क्वेश्चन का आपको आंसर मिल गया होगा। उसके अलावा सभी स्टूडेंट आज आपके पास जो टाइम बचा हुआ है इसमें आपको करना क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रीवियस ईयर कंटेंट टाइप करना है। जितना आप प्रीवियस ईयर कंटेंट टाइप कर सकते हैं उतना करिए।
उसके लिए आपको क्या करना है, अगर प्रीवियस ईयर कंटेंट आपने परचेज कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं किया है तो उसके लिए आपको क्या करना है, six three zero seven one eight five six double nine इस नंबर पे आपको व्हाट्सअप करना है, आपको प्रीवियस ईयर कंटेंट प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इसकी कॉस्ट इतनी कम है कि हर एक स्टूडेंट इसे परचेज कर सकता है। उम्मीद है कि मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन आपको बेहतर तरीके से समझ में आई होगी। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे अपने तक सीमित ना रखें, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के बीच में शेयर करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।